नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मेरे पास है आज इस तरह का Bluetooth speaker जो कि आप देख सकते हैं थोड़ा काफ़ी लंबा होता है, जो कि हमारा इस सेटअप में पूरा हमारा जो Bluetooth speaker है वो नहीं आ रहा है, इसलिए यहाँ पे मैं देखिए घुमा घुमा थोड़ा सा दिखा दे रहा हूँ। इसका प्रॉब्लम ये है कि इसमें देखिए यहाँ charging पिन हमारा उखड़ चुका है और इस तरह के जो भी Bluetooth speaker आते हैं जो आपका चार्जेबल होते हैं, इनका सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आता है वो हमारा आता है charging सॉकेट से, क्योंकि इसकी पीसीबी थोड़ी हल्की होती है और जैसे ही कोई तेज़ी से लगाता है या थोड़ा सा इसको ठोकर लग जाता है तो हमारा charging पिन यहाँ से उखड़ जाता है। आज की इस वीडियो में इस charging पिन का हम सलूशन बताने वाले हैं, चाहे आपका एकदम पीसीबी उखड़ गया हो चाहे पीसीबी हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले इसे खोलने के लिए आगे का जो जाली होता है, इस जाली को आपको हटाना होगा। मैंने यहाँ सभी को इसलिए खोल लिया है कि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो, इस नाते मैंने इसको पहले से ही खोल लिया है। जब जाली आप हटाएंगे उसके बाद यहाँ जो भी देख रहे हैं स्क्रू के निशान बने हुए हैं, तो सभी स्क्रू को आपको इस तरह से यहाँ सभी को खोल लेना है। खोल लेने के बाद आप पीछे साइड में आएंगे तो पीछे साइड से इसका प्लेट यहाँ से खुलता है, ठीक है। यहाँ से पीछे साइड से आपको प्लेट को किसी भी पेचकस या टूल की मदद से यहाँ से इस तरह से आपको निकाल लेना होगा। प्लेट निकालेंगे। अब अंदर का जो जो भी पार्ट लगे हुए देखिए इधर एक speaker है, इधर एक speaker है और यहाँ बीच में आपका यहाँ बैटरी लगा हुआ ये कार्ड है, ठीक है। तो अब यहाँ से कार्ड को आपको यहाँ से ओपन कर लेना इस तरह से। देखिए ये हमारा इसका कार्ड है जिसमें हमारा charging सॉकेट चाहे जो भी सिस्टम इसी में, ये डबल आईसी का यानी डबल speaker का है तो डबल आईसी आउटपुट के लिए लगाया भी गया है। अब यहाँ जो मेन प्रॉब्लम हमारा ये है जो charging पिन वाला, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ जो हमारा charging सॉकेट जहाँ पे लगा हुआ था इस पे देखिए पूरा पीसीबी यहाँ से उखड़ गया। देखिए इस साइड से उखड़ गया है और इसमें charging पिन कहीं गिरा भी होगा। हाँ देखिए यहाँ पे तो देख सकते हैं charging पिन को कि यहाँ charging पिन पे जो पीसीबी के उखड़े हुए पार्ट जो हैं वो पड़े हुए हैं और जो भी हमारे यहाँ पाँच पिन के जो पीसीबी वो भी उखड़ चुका है, यानी कि इसको अगर हम नया भी लगाना चाहें तो इसमें लगेगा नहीं। तो इस तरह का अगर आपका भी प्रॉब्लम है तो आपको कैसे सोल्यूशन इसका करना है आज की वीडियो में हम यहाँ बताने वाले हैं। तो अभी दोस्तों यहाँ हमें charging पिन दूसरा लगाने के लिए सबसे पहले यहाँ पॉजिटिव और निगेटिव ट्रैक को ढूंढना होगा, ठीक है, यानी ट्रैक करना होगा। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा निगेटिव होता है, निगेटिव आप यहाँ भी किसी भी बॉडी से दे सकते हैं, निगेटिव आपका काम चल जाएगा, लेकिन पॉजिटिव आपको ढूंढना होगा, पॉजिटिव क्लियर होना चाहिए। तो जैसे कि यहाँ मैंने जो पिन इस तरह से लगता है, ठीक है, ये हमारा charging जो कनेक्टर होता है, तो ऐसे जब करेंगे ऐसे तो जो ठीक आपका यहाँ बाएं वाला पिन होगा ये आपका पॉजिटिव होता है। तो इसी तरह से यहाँ जो लगता है देखिए यहाँ पे तो यहाँ इस साइड का जो भी पिन होगा वो पॉजिटिव होगा। तो हमें देखिए यहाँ से उखड़ा है तो यहाँ पे एक हल्का सा ट्रैक यहाँ पे बचा हुआ है, देखिए इस तरह से, ठीक है, यहाँ पे ट्रैक बचा हुआ है। आपको यहाँ कंटिन्यूटी चेक कर लेना कि आ रहा है कि नहीं। यहाँ बीप नहीं मिलना चाहिए, अगर बीप मिलता है तो समझ लीजिए वो ग्राउंड पिन है, ठीक है। तो यहाँ देखिए रीडिंग आ रहा है। अब आपको ग्राउंड अगर जो खोजना है तो यहाँ भी दे सकते हैं, नहीं तो आप देखिए यहाँ से प्रिंट जो उखड़ा है ये आके यहाँ पे सटा हुआ था, ये हमारा एक पार्ट लगा हुआ है, ये पार्ट पे यहाँ पे देखिए इस तरह से यहाँ सटा हुआ था। तो यहाँ निगेटिव हमको दे देना है इस रजिस्टर पे, और यहाँ पे पॉजिटिव हमको यहाँ से मिल जाएगा। तो अब लगाएंगे कैसे, चूँकि charging पिन का तो पॉइंट वॉइंट सब उखड़ गया है, तो ऐसे में आपको क्या करना है, एक ये आपको यूनिवर्सल इस तरह का charging सॉकेट ले लेना है, ठीक है। ये आपको मार्केट में बड़े आराम से इजीली पाँच से दस रुपये में मिल जाता है। इसके बाद आपको करना ये है कि यहाँ तो लगेगा नहीं, तो इसके साइड में कहीं आप एक होल बनाएंगे। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं, इस अगर यहाँ पे हम लगाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा भद्दा हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक होल बनाएंगे जिसमें हमारा ये charging सॉकेट आसानी से बैठ जाए। तो आइए आयरन की मदद से हम यहाँ पे एक होल बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने होल आयरन की मदद से कर लिया। आयरन से पूरा नहीं आपको करना, आयरन से करके उसके बाद चिमटी से इसको गोल गोल इस तरह से आपको घुमा के इतना करना है कि ये आपका जो charging सॉक पिन है ये इसमें थोड़ा टाइट बैठे, क्योंकि टाइट अगर नहीं बैठेगा तो बार बार उखड़ता रहेगा और इससे भी आपको प्रॉब्लम झेलना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा टाइट है, लेकिन थोड़ा बहुत ज़्यादा टाइट है। थोड़ा सा हम चिमटी से इसको और चौड़ा कर लेंगे, इस तरह थोड़ा सा और चौड़ा करके इसके बाद इसको यहाँ हम ज़बरदस्ती बैठाएंगे, ठीक है। ज़बरदस्ती बैठाने से ये होगा कि ये उखड़ेगा नहीं। देखिए इस तरह से थोड़ा ज़बरदस्ती हम इसको बैठा देंगे। अभी हमारा charging पिन यहाँ देखिए आराम से बैठ गया है, ठीक। इसके बाद अब इसका कनेक्शन हमें करना है। तो कनेक्शन मैंने आपको यहाँ बताया कि जो पॉजिटिव है वहाँ आपने charging पिन का ये लाल वाला, और जहाँ निगेटिव है इसमें आपका ये हरे कलर का मतलब नीला कलर का है, आपका काले कलर का भी हो सकता है, किसी भी कलर का हो, वो निगेटिव होगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए जो हमारा रेड वाला यानी प्लस है, तो इस प्लस को हमें कहाँ जोड़ना है, जो हमने प्लस पॉइंट फाइंड किया था उस पर हमको यहाँ इस तरह से सोल्ड कर देना है। सोल्ड करते वक्त और किसी पॉइंट से आपका ये वायर नहीं सटना चाहिए, नहीं तो आपका इसमें दूसरा कोई प्रॉब्लम आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद माइनस वाला पॉइंट जो है यहाँ पे इस तरह से हम यहाँ पे सोल्ड कर देंगे। देखिए हमारा ये माइनस सोल्ड हो गया। अब एक बार इसको charging पिन लगा के इसी वक्त हम चेक कर लेंगे कि हमारा जो है charging जो सॉकेट है सक्सेसफुली बन गया है या नहीं, ठीक है। आप एक बार ध्यान से ज़रूर देख लीजिएगा, इधर उधर कहीं वायर आपका सटा न हो। तो अब आइए हम charging इसमें लगाते हैं अपना चार्जर।
तो देखिए मैंने चार्जर यहाँ जैसे ही लगाया, हमारा यहाँ रेड एलईडी जलने लगा। इसका मतलब हमारा charging सक्सेसफुली सही से हम इसमें इंस्टॉल कर दिए हैं। अब यहाँ पे जो हमारा वायर है, देखिए वायर को भी आपको अच्छी तरह से फिट करना होगा। तो वायर फिट करने के लिए इसको हम देखिए यहाँ पे जो रबर लगे हुए हैं, इस रबर को थोड़ा सा हटा लेंगे। यहाँ हटा के इसके बाद यहाँ इसके पीछे पीछे से इस तरह से ले जाएंगे, इस तरह से, ठीक है। सॉरी दोस्तों, ये थोड़ा लंबा हो जा रहा है, पहले हम यहाँ पे इसको लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से बैठ गया। अब इसको हम इसमें जाम कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ speaker वगैरह अपना सब फिटिंग कर लेना है। देखिए सब उलट गए थे, गिर गए थे, तो सबको फिट कर लेना है। सारा कुछ फिट कर लेने के बाद अब अपना बॉडी यहाँ पे हम इस तरह से लगा देंगे इसको, ठीक है। और बॉडी लगा के हम अब अपना स्क्रू जो है अच्छे से टाइट कर देंगे। तो अभी हम बाद में करेंगे, स्क्रू अगर टाइट करेंगे तो बहुत ज़्यादा हमारा लंबा वीडियो हो जाएगा। एक बार charging यहाँ चेक कर लेते हैं। तो charging देखिए हमारा यहाँ पे शो हो रहा है। देखिए इस तरह से charging हमारा शो हो रहा है। ऑन करके एक बार देख लेते हैं।
Welcome to Rashri Music World.
तो दोस्तों हमारा ये तो दोस्तों हमारा जो ये charging वाला Bluetooth speaker है वो सक्सेसफुली हमने इसको यहाँ रिपेयर कर दिया, यानी charging पिन का जो प्रॉब्लम था उसको सॉल्व कर दिया है।
Bluetooth mode.
और ये charging पिन आपका आप कभी नहीं ख़राब होगा, जब भी ख़राब होगा तो इसको आराम से यहाँ निकाल के आप बदल लेंगे। बार बार बदल सकते हैं, जितनी बार चाहे बदल सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।